हेलो, वीबर्ज, आज मैं आपको बताऊंगी कि असे मिया कैसे बनाते है यह सूजी लही है यह लिया है अटा जो आम हापके घर में होगा जी आटा मैताई नहीं हम एड़ करेंगे तो कि मैताई सेथ के लिए ठीक नहीं होता इसलिए हम मैताई अड़ करते आपको जो भी मैद्दा एड़ करना हो तो एक चमच आप मैद्दे का भी इसमें एड़ कर सकते हूं, यह एक चमच मैंने सूजी लिए, एक चमच मैंने अटा लिया है, अब इसको मिक्स करेंगे, अब इसमें एड़ करेंगे वाटर, आटा ज्यादा डीला नहीं रख रहे हैं, डीला रखोगे तो सेम या नहीं बनेंगे, आप इसको हाथ सेम कर सकते हो, आपने, मुझे बनेदेखर नहीं और करेंदेखर नहीं है, आप मुझे मीडेखर नहीं एक चेको वहाथ सेम अपनाते उल सहीं है, अपने दीलाद। में मुझे सकते होगे बनेगे, पाली बल्कुल ठीक हमने एड़ किया है, ज्यादा नहीं एड़ करना है मैदा काने से हमारे श्रीर में के पेट की बुमारियां हो जाकती है इसलिए मैदा हम नहीं दूर करते आटा और सूजी से बनाओ तो अच्छा है केवल सूजी से बना सकते हो अच्छा हमारा हो यह आप श्रीर में करते है आप श्रीर में करते है आप श्रीर में करते है छोटे इसके पीस कर लो आप श्रीर में कर ले लें है अब इसको ऐसी रोओ करके ना गर की बनी होई सेम्य वोद अच्छी बनती है आप दूद भी में बना सकते हो ऐसे भी देशी गी उमें बना सकते हैं अच्छा गी हो जो होता है जब देशी बना देशी बना देखे ऐसी कर देना रो इसको थोड़ा साटा लेकर ऐसे इंबूर कर देने इसकी फिर इसको जब बन जाएगी फिर इसको दूप में रखेंगे दूप नहीं है तो पांखे के नीचे रहने देना चाहिए क्योंकि सूख जाएगी गिल्ली तो नहीं हो सूखने के बाद ही हम बनाएंगे जिन वहनों का टाइम पास नहीं होता कहती हमारा टाइम नहीं पास होता वह ऐसे चुट-चुटे काम कर सकते हो आप ज्यादा बड़ा काम नहीं है इस में थकान भी नहीं होती बस ऐसे ही करी जाना करी जाना है टाइम पास आपका अच्छा हो जाएगा जितना आप एक गैंटा जदि आप एक गैंटे के लिए हो तो एक चम्मच ले लेना जदि आप आधा गैंटे के उसका लेलो आधा चम्मच इसका लेलो आदा चम्मच सूजी का लेलो, आदा चम्मच आठा लेलो, बस कुछ को गुंद कर आपका आदा गंटा पांस हो जाएगा, ऐसे आप कर सकते हो, जब भी आप री आपका दिल उदा, सोजा, कुछ भी है, ऐसे आप काम कर सकते हो, ये खे बन गई है सेमिया जो कितने अच्छी बनेगे है ऐसे ऐसे बना लेनी है सबी वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए मैंने थोड़ी सी बना कर आपको बताईए ऐसे बना लेनी नमकीन भी बना सकते हो मीठी भी बना सकते हो जैसे आपकी इच्छा हो कलर भी डाल सकते हो इसमें अलग अलग कलर आटे में गून सकते हो बस मैंने आपको बतावाता है ऐसे तो आप यह दिखें ऐसे बन जाएगी आप इसे भी सारी सारी काई इसमें बना लेंगे फिर बताएंगे झाल करेंगेама